हेलो फ्रेंड्स, मैं Nitesh Gupta exam trend channel से आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं history special के पार्ट 61 के बारे में, ठीक है। और आज का यह जो हमारा टॉपिक होगा यह है मुगल कालीन संगीत एवं चित्रकला, ठीक है। तो इसके बारे में पढ़ने वाले हम लोग। आइए कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो आज का दोस्तों जो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन होगा यह है चित्रकला की मुगल शैली का प्रारंभ किया था। तो चित्रकला की मुगल शैली का प्रारंभ किसने किया था? हुमायूं ने किया था, ठीक है। कौन किया था? हुमायूं ने किया था। इसी के साथ साथ दोस्तों हम लोग पहले सबसे पहले तो हुमायूं की थोड़ी सी हिस्ट्री देख लेते हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा कि हुमायूं का जो पूरा नाम था दोस्तों यह था नसीरुद्दीन मोहम्मद हुमायूं, ठीक है। पूरा नाम क्या था इसका? नसीरुद्दीन मोहम्मद हुमायूं के नाम से इसे जाना जाता था। और इसका जन्म कब हुआ था? तो 6 मार्च 1508 ईस्वी को हुमायूं का जन्म हुआ था। मृत्यु की बात करें दोस्तों तो इसकी मृत्यु जो है 27 जनवरी 1555 ईस्वी में हुआ था, ठीक है। और यह जो है कैसा शासक था? तो एक मुगल शासक था, ठीक है। कैसा शासक था हुमायूं? तो एक मुगल शासक था। और जो है इसके साथ साथ दोस्तों ये भी आप लोग याद करके रखिएगा कि हुमायूं जो है वह कुल कितने भाई था? तो चार भाई था, ठीक है। कौन कौन से जो है? तो हुमायूं चार भाई था। पहला तो एक तो हुमायूं स्वयं था, दूसरे नंबर पे कामरान, तीसरे नंबर पे अस्करी और चौथे नंबर पे हिंदाल, ठीक है। यह कुल चार भाई थे जो है। और हुमायूं के पिता का नाम इसी के साथ साथ आप लोग जान लीजिए कि हुमायूं के जो पिता का नाम था यह था babar, ठीक है। यह babar का पुत्र रहता है हुमायूं। और महाम बेगम, महाम बेगम जो है इसकी माता का नाम रहता है, ठीक है, हुमायूं के जो है। और इसके साथ साथ आप लोग ये भी जान लीजिए कि इसका जो राज्याभिषेक हुआ था यह तेईस वर्ष की आयु में हुआ था। कितने? मात्र तेईस वर्ष की आयु में जो है इसका राज्याभिषेक हुआ था हुमायूं का, ठीक है। और दोस्तों चित्रकला के क्षेत्र में मुगल शैली का प्रारंभ जो है हुमायूं ने ही किया था सबसे पहली बार, ठीक है। मुगल चित्रकला की नींव हुमायूं के शासन में ही पड़ी थी। नेक्स्ट बात करते हैं अगला क्वेश्चन हमारा, जहांगीर ने मुख्यतया किस काल किस कला को संरक्षण दिया था? तो चित्रकला को संरक्षण दिया था, यह तो हर किसी को पता है, ठीक है। जहांगीर ने किस कला को संरक्षण दिया? तो जो है चित्रकला को संरक्षण दिया था। कैसे? तो इसको भी थोड़ा देखते हैं, थोड़ा डिटेल में आते हैं इसके भी। जो जहांगीर था दोस्तों, ठीक है, यह मुगल चित्रकला जहांगीर के काल में अपने शिखर पर पहुंच गई थी। सबसे अच्छा चित्रकला का काल किसे माना जाता है? तो जहांगीर का काल। क्यों माना जाता है उसको भी जानते हैं अभी। मुगल शैली में दोस्तों मनुष्यों का चित्र बनाते समय ही एक ही चित्र में विभिन्न चित्रकारों द्वारा मुख, शरीर तथा पैरों को चित्रित करने का रिवाज था। होता क्या था कि अलग-अलग जैसे पांच चित्रकार हैं मिलके एक व्यक्ति का चित्र बनाए, किसी ने पैर बनाया, किसी ने हाथ बनाया, किसी ने गर्दन बनाया, किसी ने मुंह बनाया, किसी ने आंख बनाया, किसी ने नाक बनाया, ऐसे, ठीक है। सब लोग मिलके एक फोटो को तैयार किए।
और जहांगीर के पास इतना ज़्यादा एक्सपीरियंस था, इतना ज़्यादा नॉलेज था कि वह फ़ोटो को देख के, चित्र को देख के बता देता था कि इन्होंने पैर को बनाया है और इन्होंने हाथ को बनाया है, इन्होंने आँख को बनाया है। यह कला थी जहांगीर के पास, ठीक है। तो जो है जहांगीर फ़ोटो को, चित्र को देख के जो है यह पहचान जाता था कि कौन सा जो है अंग किसने बनाया था। और इसके साथ साथ शिकार, युद्ध तथा राज दरबार के दृश्यों को चित्रित करने के अलावा जहांगीर के काल में मनुष्यों तथा जानवरों के चित्रों को बनाने की कला में जो है विशेष प्रगति हुई थी जहांगीर के टाइम पीरियड में ही, ठीक है। जहांगीर के दरबार में सुप्रसिद्ध चित्रकारों में कौन-कौन थे? तो अबुल हसन, ठीक है, जिसको कि किसकी जो है उपाधि दी गई थी, नादिर उद जमा की उपाधि दी गई थी। किसकी? नादिर उद जमा की उपाधि दी गई थी किसको? अबुल हसन को, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, एक दो बार एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। मैंने आपको पीछे जहांगीर के टाइम पीरियड में जब पढ़ाया हूँ तो उस टाइम में बताया मैंने अबुल हसन को जो है चित्रकला की वजह से जो है नादिर उद जमा की उपाधि दी गई है। और उस्ताद मंसूर के नाम से भी बताया था मैंने आप लोगों को, उस्ताद मंसूर के बारे में, इन्हें भी जो है उपाधि दिया गया है किस चीज़ का? नादिर उल अस्त्र की उपाधि दी गई है उस्ताद मंसूर को, ठीक है। जो है तीन दोनों लोगों को ये उपाधियां मिली हैं। और इसके साथ साथ इसके जहांगीर के टाइम पीरियड में फरूख बेग, बिसन दास, अकारिजा, मोहम्मद नादिर, मोहम्मद मुराद, मनोहर माधव, गोवर्धन, यह सब जो है उल्लेखनीय थे, ठीक है। किस, अगर किस चीज़ के लिए? तो चित्रकला के लिए, ठीक है। ये सब फेमस थे जिनका जिनका मैंने नाम लिया। अबुल हसन ने जहांगीर के सिंहासनारोहण का एक चित्र बनाया था। किसने? अबुल हसन, ठीक है। अबुल हसन जो हसन जो रहता है, इसने जहांगीर की एक चित्र बनाई थी सिंहासनारोहण का, ठीक है। जब जिस फोटो में जो है चित्र में जहांगीर जो है यह सिंहासन पर बैठे रहते हैं, ठीक है, वह चित्र बनाया था अबुल हसन ने जो है। और इस चित्र की ऐसा मैं बार-बार क्यों बता रहा हूँ, इसलिए कि यह जो चित्र था अबुल हसन के द्वारा बनाया गया, ठीक है, इसे तुजुक ए जहांगीरी जो आत्मकथा है जहांगीर की, ठीक है, उसके सबसे पहले पेज पर जो है चिपकाया गया था। किस पे? तुजुक ए जहांगीरी एक किताब का नाम है, ठीक है, जो कि जहांगीर का आत्मकथा है, उस पे जो है पहले पेज पर जो है इसे इन्हीं के द्वारा जो चित्र बनाया गया है वही चित्र लगाया गया है, ठीक है, अबुल हसन के द्वारा बनाया गया चित्र। इसीलिए इसे क्या कहा जाता है? मुगल चित्रकला का स्वर्ण युग, ठीक है, कहा क्या जाता है? मुगल चित्रकला का स्वर्ण युग कहा जाता है।
नेक्स्ट बात करते हैं, पहाड़ी स्कूल, राजपूत स्कूल, मुगल स्कूल और कांगड़ा स्कूल किस कला की विभिन्न शैलियों को प्रदर्शित करते हैं? तो दोस्तों यह भी चित्रकला को ही प्रदर्शित करते हैं। पहाड़ी school, Rajput school, Mughal school और कांगड़ा स्कूल मध्यकालीन चित्रकला की विभिन्न शैलियां हैं। उत्तर पश्चिमी हिमालय क्षेत्र के विभिन्न पहाड़ी राज्यों में की जाने वाली चित्रकारी को सामान्यतः पहाड़ी चित्रकला कहते हैं। इसमें वर्तमान में हिमाचल प्रदेश, जम्मू और कश्मीर तथा उत्तराखंड का टेहरी गढ़वाल जो है क्षेत्र आते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, कौन सा एक संगीत वाद्य बजाने में aurangzeb की दक्षता थी? तो वीणा बजाता था aurangzeb, सबको पता है। ठीक है, हम लोग aurangzeb के टाइम पीरियड में जब पढ़ रहे थे तो उस टाइम में हम लोग इस क्वेश्चन को भी सॉल्व किए थे और पूरा डिटेल में पढ़े थे कि aurangzeb जो है यह क्या बजाता है, तो वीणा बजाता है। ठीक है, आइए थोड़ा डिटेल में जाते हैं इसके बारे में। aurangzeb ने संगीत को इस्लाम विरोधी मानकर उस पर पाबंदी लगा दी। ठीक है, क्या किया, जो है संगीत को जो है इस्लाम विरोधी मानकर उस पर पाबंदी लगा दी। लेकिन उसी के काल में फारसी भाषा में भारतीय शास्त्रीय संगीत पर सर्वाधिक पुस्तकें जो हैं लिखी गईं। aurangzeb संगीत विरोधी होने के बावजूद स्वयं एक कुशल वीणा वादक था। क्या था? स्वयं क्या था? एक कुशल वीणा वादक था। ठीक है, aurangzeb. नेक्स्ट बात करते हैं, प्रातः काल में गाया जाने वाला राग है, तो कौन सा राग है? तोड़ी। तोड़ी यह जो है यह प्रातः काल में गाया जाने वाला राग है। ठीक है, तोड़ी राग प्रातःकालीन गाया जाने वाला राग है। यह राज दरबारों में भाटों एवं चरणों द्वारा गाया जाता है। किसके द्वारा? भाटा एवं चारणों द्वारा गाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, तानसेन, बैजू बावरा और गोपाल नायक जैसे संगीतज्ञों ने स्वामी हरिदास से प्रशिक्षण प्राप्त किया था। स्वामी हरिदास के अनुयायियों के कितने ने कितने संगीत अर्चना केंद्र स्थापित किए? तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है यह। ठीक है, तो इसमें पूछ रहा है कि जो स्वामी हरिदास के जो है अनुयायी थे, इन लोगों ने मिलके जो है कितने संगीत अर्चना केंद्र जो है स्थापित किए थे। ठीक है, तो हम कितने संगीत अर्चना केंद्र स्थापित किए थे? पांच कुल। हरिदास संप्रदाय के संगीत अर्चना केंद्रों की संख्या कितनी थी दोस्तों? तो पांच थी। वे केंद्र क्रमशः कौन कौन से थे? तो बांके बिहारी का मंदिर सबसे पहले, ठीक है, सारे कहाँ पे हैं? वृंदावन में हैं, पांचों के पांचों। बांके बिहारी का मंदिर, दूसरे नंबर पे है निधिवन, तीसरे नंबर पे है गोरेलाल का मंदिर, और चौथे नंबर पे है श्री रसिक बिहारी, और पांचवें नंबर पे है ठट्टी खान। ठीक है, तो यह पांचों जो है कहाँ पे हैं? वृंदावन में है। ठीक है, और यही पांच केंद्रों को जो है इन्होंने, इनके अनुयायी जो थे यही पांच केंद्र जो है स्थापित किए थे, संगीत अर्चना केंद्र। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं, akbar के शासनकाल में ध्रुपद गायकों में सम्मिलित थे। तो कौन सम्मिलित था दोस्तों? तानसेन और हरिदास सम्मिलित थे, सम्मिलित थे, ठीक है। कौन सम्मिलित था? तो तानसेन और जो है हरिदास सम्मिलित थे, ठीक है। हरिदास कौन था? तो तानसेन के गुरु थे ये। हरिदास जो है ये तानसेन के गुरु थे, इनका पूरा नाम है स्वामी हरिदास, ठीक है। जो है और थोड़ा डिटेल में जाते हैं इसके बारे में। akbar के शासनकाल के दौरान तानसेन और स्वामी हरिदास जो हैं प्रमुख ध्रुपद गायक थे। कैसे गायक थे दोस्तों? तो प्रमुख ध्रुपद गायक थे, ठीक है। आपको थोड़ा सा स्वामी हरिदास की जो है थोड़ी सी कहानी बताता हूँ कि इनकी एक कहानी रहती है स्वामी हरिदास की, हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है। बाद में तानसेन के बारे में भी बात करेंगे। स्वामी हरिदास जो रहते हैं, इनके इनका यह akbar जो है रहता है, akbar इनसे इतना प्रेरित होता है दोस्तों कि akbar कहता है तानसेन से, तानसेन तो akbar के दरबारी कवि रहते हैं, ठीक है। तो तानसेन से akbar कहता है कि तानसेन अगर तुम इतना अच्छा जो है गाना गाते हो तो जो है तुम्हारे गुरु जो हरिदास हैं वह कितना अच्छा गाना गाते होंगे, ठीक है। तो एक बार क्यों ना तुम अपने गुरु का गाना सुनाते। तो हरिदास, स्वामी हरिदास जो रहते हैं या तो akbar के यहाँ आते नहीं, तो akbar खुद उनके यहाँ जाना चाहता है, लेकिन हरिदास जो है उसे गाना नहीं सुनाते हैं। तो होता क्या है कि akbar बादशाह जो रहता है यह साधु के बेस में जाता है। किसके? साधु के बेस में तानसेन के साथ इनका गाना सुनने के लिए गया था, ठीक है। और ऐसा ऐसा कहा जाता है कि तानसेन इनके सामने गाने लगे और उन्होंने जानबूझकर गाने में कुछ भूल कर दी। तानसेन जो रहते हैं जाते हैं अपने गुरु के पास, हरिदास के पास, और जो है गाना गाते हैं और कुछ गलती कर देते हैं जानबूझकर, ठीक है। और गलती करने के बाद इस पर स्वामी हरिदास ने उसी गाना को शुद्ध करके गाया। इस युक्ति से akbar का, akbar को इनका गाना सुनने का सौभाग्य प्राप्त हो गया। पीछे akbar ने बहुत कुछ पूजा चढ़ानी चाहिए, पर इन्होंने जो है स्वीकार नहीं किया। किसने? तो हरिदास ने, ठीक है। हरिदास गाना गा भी नहीं रहते, वो तानसेन पहुंचता है akbar को लिवा के धीरे से चोरी से, और जब तानसेन गलत कर देता है गाना तो हरिदास उस तब गाना गाते हैं उसको सही करने के लिए, बताने के लिए कि यह गलत है, यहाँ पे सही रहेगा, ऐसे रहेगा, ठीक है। तब akbar को यह सुन, गाना सुनने का मौका मिलता है। नेक्स्ट बात करते हैं, प्रसिद्ध तानसेन का मकबरा स्थित है। तो तानसेन का मकबरा दोस्तों कहाँ स्थित है? तानसेन का मकबरा जो है यह ग्वालियर में स्थित है। कहाँ पे? ग्वालियर में स्थित है। तानसेन akbar के दरबार में, दरबार का प्रसिद्ध संगीतज्ञ था। क्या था? प्रसिद्ध संगीतज्ञ था। वह akbar के नवरत्नों में से एक था। akbar के दरबार में आने से पहले तानसेन रीवा के राजा रामचंद्र के दरबार में था, जहां से akbar ने उसे अपने दरबार में बुलवाया और बहुत ही उच्च स्थान प्रदान किया, ठीक है।
akbar ने तानसेन को कंठाभरण वाणी विलास की उपाधि प्रदान की थी। किसकी जो है उपाधि प्रदान की थी? तो कंठाभरण वाणी विलास की उपाधि जो है प्रदान की थी किसको? तानसेन को। किसने? तो akbar ने। ठीक है, तानसेन उस समय का सबसे अच्छा गायक माना जाता था। क्या माना जाता था? सबसे अच्छा गायक माना जाता था। अबुल फजल के अनुसार उसके समान भारतवर्ष में उससे पहले एक हजार वर्ष तक कोई भी अच्छा गायक नहीं हुआ। उसने उसने राजा मानसिंह द्वारा स्थापित ग्वालियर स्कूल में शिक्षा प्राप्त की थी तानसेन ने, और उसका मकबरा जो है यह ग्वालियर में स्थित है। तानसेन का मूल नाम क्या है? तो रामतनु पांडे। यह अलग से एक बार क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है, कि तानसेन का जो है मूल नाम क्या है? तो रामतनु पांडे इनका मूल नाम है, ठीक है, तानसेन का। नेक्स्ट बात करते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा दोस्तों, किस मुगल शासक ने लाला कलावंत से हिंदू संगीत की शिक्षा ली? तो akbar ने जो है शिक्षा ली थी, ठीक है। मुगल शासक akbar नगाड़ा बजाने में प्रवीण था। क्या बजाने में? नगाड़ा बजाने में जो है प्रवीण रहता है। इसने लाला कलावंत से हिंदू संगीत की शिक्षा ली थी, ठीक है, akbar ने। नेक्स्ट बात करते हैं, किशनगढ़ शैली किस कला के लिए प्रसिद्ध है? तो दोस्तों चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है किशनगढ़, किशनगढ़ शैली। राजस्थान की प्रसिद्ध शैली किशनगढ़ शैली चित्रकला से संबंधित है। यह शैली अपनी श्रृंगारिक चित्रों के लिए संपूर्ण भारत में जानी जाती है, पूरे के पूरे भारत में जानी जाती है। किशनगढ़ के राजा कौन रहते हैं? तो सामंत सिंह श्रृंगार प्रिय व अच्छे साहित्यकार थे, जो कि नागरी दास के नाम से प्रसिद्ध हुए। किसके नाम से? नागरी दास के नाम से प्रसिद्ध हुए, ठीक है। इनकी प्रेमिका जो रहती है बनी ठनी राधा का सौंदर्य इनके काव्य पर आधारित है, ठीक है। यह क्या है? बनी ठनी क्या है? तो दोस्तों एक किताब का नाम है इनके, ठीक है, बनी ठनी जो है। इस शैली का प्रमुख कलाकार अमीर चंद छोटू, भवानी दास और निहाल चंद सीताराम आदि हैं। बनी ठनी का प्रसिद्ध चित्र निहाल चंद्र ने बनाया था, जो कि किशनगढ़ शैली में है, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए और सब्सक्राइब करते रहिए। Thank you friends, thank you so much.